लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें सब्सक्राइब करें के कारण इबंत्र के साधना का विशेश महत्व बतावल गई लाँ आज के सबसे बढ़ संकट प्रांड के संकट है प्रांड शक्ति सभाई में कम हो जात है एही खातिर विभेन रोग समाज में बढ़ल जात हुए जदि हमनी के तनाव रूपी फॉपी में बढ़ल के साधना के सबसे करें प्रांड के संक्ति लूपी में लगफी में प्रांड के क्लुपी माद लगपी में बढ़ल जाता है? राजा शह्याद्री के सुपुत्री सुकन्या बच्पन से ही माता गायत्री के उपासना करत रहे ली महराज उनकरा के देख के प्रसन हो वे लंग सुकन्या पिता से वन जाय के अनरोध करे लिन वन मा अपने सहेलियन के साथ घूमत उदीमक के द्वारा बनावल टीला के देख के चौके ली उनके उकरा अंदर दुई जोती चमकत दिखाई देली तिनका डलते ही अंदर से चीख के स्वर आवेला जवन स्वर के सुन के सभे भैभीत हो जाले अस्वस्थ हो जाले इस्वर चवन रिशी के रहल उनके आंक से रक्त के धार फूटत रहल उन मा गायत्री के पुकारे ले महराज हम गंभीरता पुर्वक सभे के परिक्षण के लिया और हमरा के कवनों प्रकार के व्यादी के लक्षण दिखाई नहीं पडल आश्चर के बाद एक साथ सभे के मल मूत्र बंध होगे लवे राजन लोग वनमा ब्रह्मन करे ये बादे जाले कि वन के जड़ी भूटी के इसपर्ष से बहे वाला वायू द्वारा लोगन के व्याधी के निवारन होगे महराज आईसन प्रतीत होता कि इसब देवी प्रकोफ हाँ हाँ हमरा कभी आईसन अनभव होता जाउन सेनिक कल हमरे साथ बंगेल रहलन उन सब के हमरे सामने प्रस्तूत कर जाए जाउन आग्या महराज महराज के जय हो सैनिक तू लोग हमरे साथ बंगेले रहलन न हाँ महराज हमनी के दसा सोचनिया हो गई लह वन के सरवर के पशिम टटके पास महान महरशी चवन कठिन तपस्या में लीन हवे अगनी के समान तेजस्वी चवन रिशी व्रिद और विशिश थन्थ हवे हमरे समस से जाने अंजाने मा उनकर कुछ आहित भईलह जिकरे कारण हम सब उकर दुस्प्रणाम भुगत रह लही अन्न दाता वानी मन, करम दुआरा हमनी से रिशी मुनी के कवनों अप राध हो जास इह हमनी के नहीं चाहे ली पिता श्री हम एगो निवेदन करल चाहा थाई कहा पुत्रे संभावता हमरा से एगुग भूल हो गई ला कैसन भूल सरोवर के पश्चिम तटके ओर हम सखेन के साथ टहलत रहली अकसमात हमरा के उँआ एगो मिठी के टिला देखाईल दिमकोकरा उपर मिठी के एगो सुन्दर चादर ओडा देले रहलन हम बड़ी जिग्या सासे देखात रहली ओमें हमरा के दुई छिद्र दिखाई देहलस और उँदूनों छिद्रमा दुगों चमके वाला वस्तु दिखाईल हम कउतुक वश्च ओमें लगड़ी चुभा देहली का? हाँ पिता श्री जब हम लगड़ी बाहर निकाल देहली तो उँ रख्ते से भरल रहल उँ चिला मासे हाँ के हल्का स्वर आवत रहल हाँ पिता श्री हाई हाई के स्वर सुनके मन द्रवीत हो गईल यदि कवनों अनर्थ भहिल हा तो उँ हमरा से भहिल हा हाँ पुत्री तोरा से आवश्य कौनों अनर्त भाईल हा हम एही छण चमन रिशी के दर्शन बदे चलाब चला ओम भूर भवस तत्च वितुर्वरेनियम भर्गो देवस्य धीमही धियो यो नह प्रचोदयात ओम भूर भवस्वह तत्च वितुर्वरेनियम भर्गो देवस्य धीमही धियो यो नह प्रचोदयात ओम भूर भूर भवस्वह तत्च वितुर्वरेनियम भर्गो देवस्य धीमही धियो यो नह प्रचोदयात हे चमन रिशी आप कवान है सत्पुरुष हम इहां के समराठ मनुननंदन शायादरी आपके चरण मा प्रणाम करत है कल्याण मस्तू राजन नजाने कवन निष्ठोर हमार रांख फोड़ देले हम के हुके का भी काड़ ले रहली महामुनी इक कहे में हम अत्यंत लज्जित हो थाई हमार कन्या इहां खेलत रहली खेल खेल में उकरा से इदुष्कर्म हो गयल वा ज्यानी अबोद बालिका हा किर्पया उकर अपराद शमा कर देई महामुनी रजन तपस्वी बदे क्रोध वर्जे थोला आपके पुत्री हमार आँख फुर देली बाकी हम उकरा कर शाप नहीं देली उँ हमार आँख के जोती शीन लेली और एही नीच कार्य से आप सभे लोगन के कष्ट भहिल है देवी माता पराशक्ति गायत्री के भक्त के प्रति अपराद कई के काउन सुखी रह सकेला मुनीवर आपके सेवा बदे आप जेतना कहीं उतना सेवक उपस्तित कर देधाई राजन आपके नियोक्त कईल गईल सेवक हमार मंचाही सेवा कैसे कर सकेलन जाकरी सेवामा और समर्पन सेवामा अंतर हो वेला राजन आप आपन कन्या हमरा के सौंप देए महा मुनी देखी राजन ऐसन कैला से आप और हम दूनों सुखी हो जाई हमरे संतों शोला पर आपके कष्ट दूर हो जाई है और आपके कौनों कष्ट दोश भी नहीं लगी कहे कि हम एगो सैयम शीर तपस्वी है हम जानत है महा मुनी हम राज महल जाके आपन सुखुतरी पत्नी और संबंधियन से पूछ के उना उपस्तित हो दाई प्रणाम महा मुनी जैसन आपके छा ओम भूर्बुवस्वह तत्च वितुर्वरेडियम भर्गो देवस्य धीमहे धियो यो नह प्रचो दयात नहीं नहीं कदापी नहीं चामन रिशे अंधा बुढ़ा कुरूभावे उनका देव कन्या के तुल्ला करे वाली आपन सुकुमारी सुकन्या कैसे सोब दे अईसन मूर्ग पापी कहुन होवे जे शुभाशुप के जानकारी रखला के बादो स्वयम सुखी होवे बदे आपन पुत्री के सांसारिक जीवन मा आघात करे हमरा के भले ही जीवन भर दुख मिली बाके हम आपन पुत्री उँ बुढ़ा मुनी के नाहीं सुपब पिताश्री न्याय के मानने ताहवे जे कांटा बोवेला उँ फूल नाहीं चुनेला भैसे घबराईल मुनी के पास जाके हम उनके आश्वासंदेब आत्मदान कैके उनके प्रसन न कैला के प्रयत न करब पुत्री तु अत्यन सुकुमारी अबला हो तु अन्मा उँ अंधा मुनी के साथ कैसे रभू अईसन संभाव न कैके आप हमरा के दुरबल मत बनाई हमार चिंता छोड़ दी हम निश्चय कईले ले ही आज जीवन मुनी के सेवा करब सुकन्या हम सुनले हाई मुनी क्रोधी भी होवे वाणी के मधू क्रोध की विश्के भी मधूर बना देला रूपरंग मा रती से समानता करे वाली हमार पुत्री वो अंधारिशी से विवाग करी ता हम कई से निश्चिंत रहब सोच सोच के आप दुखे मत होई मा हमरा क्यों मुनी के सौप दें इकाम मा सब के सूख होई हमरा बदे कितना अच्छा बात है हम संतुष्ट होके वो परम पावन मुनी के पती के रूकमा सेवा करब हम सती धरम के अच्छी तरह से जाने ली पिताश्री हमके राजमहल के भोग के तनिक भी इच्छा ना ही हो ठीका जैसन तोहर इच्छा प्राराब्द के काउन टाल सकेला हे महामुनी हम आपके आग्या सिर्युद्धार कई के आपन सुपुत्री सुकन्या के हाथ आपके हाथ मा सापा थाई क्रिपया एकरा सुविकार करें राजान हमना के प्रसनता भहिल कि आखेर आप हमार निवेदन सुपुत्र कर ले ले रिशिवर हम दहेज के रूप मा कुछ वस्त्र आभुशन और सेवक आपके प्रदान करताई क्रिपया सुविकार करें राजान हमरा के वस्त्र और आभुशन के कौनों चाह नाही है बाकी हाँ जादी आपके पुत्रियों के लेवल चाहे तो हमरा के कौनों अपति ना ही है पिता श्री हम आपसे एगो विनम्र निवेदन करते ही कहा पुत्री हम तोहर सब बात सुझकार कर ले हमार राजसी वस्त्रि और आभुशन अब वापस ले जाए हम मुनी पत्नी के वेश बना के मुनी वर के सेवा करब पुत्री नाहा रायन नाहा रायन यो यो नहा प्रचोधयात देवी सुकर्ण्या देवी सुकर्ण्या आईली नात आईली हवन कुंड में लकड़ी ढालत रहली जब से तु याश्रम माईल हो हवन कुंड के अगनी कभो नाहीं बुझेला आई यहाँ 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 बैठी नात आग्य होखे त वन से कुछ कंद मुल ले आईली ले आवा किन्तु अधिक दूर मच्चे ही हा और शिग्रही लोटे के प्रैत्न करी हा जी आपसे दूर होते ही हम्रा मन में उथल पुथल हो खेला गेला हम जाना थे देवी तो हमार आवश्रक्ता के आपन देंचर्या बना ले ले आऊँ जा थे नात पराशक्ति तोहा रक्षा करें स्वामी ली गोजन करें ये का अपरे है ये तिन्नी के चावल हवे आपके स्वादिष्ट लगी तद दुबारा बनाई भी स्वादिष्ट झाल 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 स्वामी, हम सरवल से जल्ले के अभी ही आवा थी अनुज, कितना सुन्दर आई जलाश है, यहाँ थोड़ा विश्राम करण जाए हाँ भ्राताश्री, विचार उत्तम हवे हम सोचते हैं अनुज, इस सरोवर कितना ओदार होवे लें भ्राताश्री, यह अपना बदे नाहीं, केवल दूसरा बदे होवे लें सत्य कहत हो आनुज, यह अपन उदारमा संख जलजीव के पालेलन दूसर प्राणी के प्यास बुझावेलन उनकर मल्द होएलन, किन्तु अपना बदे, अपना बदे कबो के हुसे कुछ नहीं मांगेलन बास्त्व में जीवन भी जलाशे के भाती ही होखे के चाहे हाँ बंधू, हमनी वर्षो से भुमंडल के ब्रमन करत हैं और आपन जीवन जलाशे समानी बना ले ले हैं ड्रमन करत हमनी के जीना भरल एकर का कारण हो सकेला भ्राताश्री एकर कारणा नुझ भूलो के विवित्ता, प्राणी प्राणी के भिनता, एवं सभाव के विचित्रता हाँ भ्राताश्री, इहां के मानव भगवान के पुजा करेला नी किन्तु भगवान के पावे बदे नहीं, स्वर्ग के पावे के बदे बेचारं के ज्ञान नेखे कि स्वर्ग लोग में रितू परिवर्तन नहीं हो गेला उहां के देवतालों के पास मानोजे संस्ता हिर्दता ना हो गेला देवताव मां मदहंकार यंत्रवत जीवन होला अच्छा ही भैल भ्राताश्री जे देवराज हमनी के स्वर्प से निश्काशित कर देलन हाँ अनुज इभुमंडल मां हमनी के असंख लोग के असाध रोग से मुक्त करेली उनकरा के प्रसंता देली एवं उनकर आशिरवाद पेली हाँ भ्राताश्री भ्राताश्री उदेखी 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 अनुज चला उनकरे से पूछाई जाए चली सुन्दरी तनिक ठैरी हमनी सूर्य पूत्र अश्वन्नी कुमार ही सूर्य पूत्र हमार प्रणाम स्विर्कार करी हमार पती आश्रम मा विराज मान हवे चली उनका चलके हमार आश्रम के पवीत्र करी अवश्य देवी अश्विनी कुमार लोग, यह आपन पतिवरत धर्म के पालन करत, आपन प्राण त्याग देई, पर हम राके नहीं त्यागी, हम एक तपस्वी अपराधी बन के एकर शोशन नहीं करब नहीं नाथ आप ही बताएं हम का करें